सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आज हम NIOS कक्षा बारह का जो गृह विज्ञान विषय है उसका चैप्टर नंबर सात है, खाद्य पदार्थ की खरीदारी एवं भंडारण। इस पाठ के प्रश्न उत्तर पर चर्चा करेंगे। यह जो पाठ है वो आपके राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड के जो कक्षा बारह में जो गृह विज्ञान विषय है उसके अंतर्गत भी दे रखा है। तो दोनों ही बोर्ड का जो सिलेबस है वो समान है, तो दोनों ही बोर्ड के विद्यार्थी इस वीडियो से लाभ उठा सकते हैं। तो इस पाठ के प्रश्न उत्तर को देखने से पहले ज़रूरी है कि आप इस पाठ को अच्छे से पढ़ें, चाहे आप अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ें या फिर वीडियो देखकर पढ़ें। तो मैंने इस चैनल पर जो कक्षा बारह की जो गृह विज्ञान विषय है उसको मैंने पढ़ा रखा है, तो वहाँ जाकर आप इस पाठ को पढ़ सकते हो, या फिर आपके पास जो आपकी किताबें हैं वहाँ से भी आप इस लेसन को पढ़ सकते हो। तो देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर को। तो इस वीडियो में सबसे पहले मैंने इसके जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो मैंने डाले हुए हैं और उसके बाद में जो पाठ में जो क्वेश्चन दे रखे हैं उसके आंसर बताए हैं। तो पहला प्रश्न है, सेल्फ लाइफ किसे कहते हैं? तो देखो, सेल्फ लाइफ का मतलब होता है कि प्रत्येक खाद्य पदार्थों की एक निश्चित अवधि होती है, है ना, और जिसके बाद वह खराब होना आरंभ कर देते हैं। तो जो भी खाद्य पदार्थ है उसका एक निश्चित अवधि में वो जीवित रहता है, यानी निश्चित अवधि में वो ताज़ा बना रहता है, ठीक है, उसके बाद में वो खराब होना आरंभ कर देता है। इस अवधि को खाद्य पदार्थ की सेल्फ लाइफ कहते हैं। जैसे मान लो पालक है, आप पालक लेके आते हो, वो दो या एक दिन या दो दिन चलता है, ठीक है। आलू है, आलू आपके पंद्रह बीस दिन तक चल जाते हैं, महीने दो महीने एक एक डेढ़ महीना भी रखा रहता है, अगर अच्छी जगह आपने रखा है तो चल जाएगा। दालें हैं, दालें आपके कई महीनों तक चल जाती है, ठीक है। तो हर खाद्य पदार्थ क्या होता है, उनकी एक लाइफ होती है जिस समय तक वो ताज़ा ताज़ा बने रहते हैं, उसके बाद में वो ख़राब होना शुरू कर देते हैं। तो यही क्या, जिस अवधि में वो ताज़ा बने रहते हैं वही क्या कहलाती है, उसकी सेल्फ लाइफ कहलाती है। तो आप यहाँ से आंसर इसका लिख सकते हो। अगला प्रश्न है, गुणवत्ता सूचक किसे कहते हैं? तो इसका आंसर है कि किसी भी वस्तु या उत्पाद को खरीदते समय हम उसमें कुछ गुणों और विशेषताओं को देखते हैं और यदि वह सारे गुण उस वस्तु में पाए जाते हैं तो उसे लेने का निर्णय करते हैं। यह गुण या विशेषताएं ही वस्तु की गुणवत्ता सूचक कहलाती है। जब हम बाजार में कोई वस्तु खरीदने जाते हैं तो पहले हम उसको जांचते परखते हैं। मान लो आप सब्जी खरीदने जा रहे हो तो आप क्या देखते हो कि सब्जी कैसी होनी चाहिए, ताज़ा होनी चाहिए, है ना, वो सड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। तो ये आप क्या कर रहे होते हैं, आप उसकी गुणवत्ता की परख कर रहे होते हैं, उसकी विशेषता देख रहे होते हैं। आपको ताज़ा पनीर पनीर लेके आते हो तो क्या देखते हो, वो ताज़ा होना चाहिए, मुलायम होना चाहिए। इसी प्रकार अगर आप ब्रेड लेके आते हो तो क्या देखते हो, वो ताज़ा होनी चाहिए, स्पंजी होनी चाहिए। तो ये आप क्या कर रहे होते हो, आप उसकी गुणवत्ता की परख कर रहे होते हो। तो यही इसमें बताया गया है कि जब किसी भी वस्तु या उत्पाद को खरीदते समय हम उसमें कुछ गुणों और विशेषताओं को देखते हैं और यदि वे सारे गुण उस वस्तु में पाए जाते हैं तो उसे लेने का निर्णय हम करते हैं। ये गुण या विशेषता ही उस वस्तु की गुणवत्ता सूचक कहलाती है। जैसे कि हरे पत्तेदार सब्जियों में ताजगी, पनीर का ताज़ा एवं मुलायम होना या ब्रेड का ताज़ा तथा स्पंजी होना। अगला प्रश्न है, भोजन विनिष्ट होने के कारण और दुष्प्रभाव बताइए। भोजन विनिष्ट यानी भोजन के खराब होना, विनिष्ट मतलब खराब होने के क्या कारण है, उससे क्या दुष्प्रभाव पड़ते हो बताना है। उत्तर है, भोजन तब विनिष्ट होता है जब भोजन की गुणवत्ता क्षतिग्रस्त हो जाती है और यह उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं होता। कि जब भोजन कब खराब होता है, विनिष्ट यानी खराब कब होता है, जब उसकी गुणवत्ता खराब हो जाती है, क्षतिग्रस्त हो जाती है और वो अब उपयोग के लिए, उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं होता। भोजन निम्न द्वारा विनिष्ट किया जाता है। अब कुछ कारण है जिसके कारण क्या होता है, खराब होता है। पहला है सूक्ष्म जीवाणु द्वारा। सूक्ष्म जीवाणु वह सूक्ष्म जीव होते हैं जो हर जगह हर समय मौजूद रहते हैं, जिन्हें हम आंखों द्वारा नहीं देख सकते। वे भोजन की बाहरी सतह पर रहते हैं और कुछ खास प्रकार के रसायनों को उत्पन्न करते हैं जिससे खाद्य पदार्थ खराब हो जाते हैं। सूक्ष्म जीव किसी भी प्रकार के हो सकते हैं। सेकंड है एंजाइमों द्वारा। अब एंजाइम क्या करते हैं कि खाद्य पदार्थ को, जैसे कि फल है, सब्जी है, उसको पकाने का कार्य करते हैं। एंजाइम वह रसायन होते हैं जो खाद्य पदार्थों में पहले से ही मौजूद होते हैं और खाद्य पदार्थों को पकाने में मदद करते हैं। यदि खाद्य पदार्थों का भंडारण उचित तरीके से किया जाए तो एंजाइम की क्रिया को टाला जा सकता है और खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखा जा सकता है। मान लो जैसे कि आप एक आम लेके आए जो थोड़ा कच्चा है, ठीक है, उसको आपने तीन चार दिन के लिए रख दिया तो थोड़े दिन में क्या होगा, वो पक जाएगा। वो तीन चार दिन में वो जो पीला पड़ जाएगा, पक जाएगा। तो ये क्या कहला, ये किस वजह से हुआ, उस खाद्य पदार्थ में, उस आम के अंदर एंजाइम है जिसके कारण वो पक रहा है। अब वो ज़्यादा पक जाता है तो सड़ जाता है, गल जाता है, फिर वो हमारे खाने लायक नहीं रहता, तो जिसकी वजह से वो ख़राब हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, उसके सुरक्षित भंडारण के लिए हम उसको फ्रिज में रखते हैं, ठंडे स्थान पर रखते हैं, ताकि एंजाइम की जो प्रक्रिया है, जो उसकी जो वृद्धि है एंजाइमों की, वो रुक सके और वो कुछ लंबे समय तक चल सके। अगला है तीसरा, कीड़े मकोड़े चूहे आदि। तो कीड़े मकोड़े चूहे भी क्या करते हैं, खाद्य पदार्थ को नष्ट कर देते हैं। रोंडेट कुतर कर खाने वाले पशु होते हैं। रोंडेट किसे कहते हैं, जो कुतर कर खाने वाले पशु होते हैं उसको रोंडेट कहते हैं, जिसमें चूहे, गिलहरी और मूसा आते हैं। वे खाद्य पदार्थों को न सिर्फ खाकर बल्कि स्वयं के अपशिष्ट पदार्थों से गंदा करके उसे बर्बाद कर देते हैं। तो देखो वो खाकर भी बर्बाद करते हैं, साथ में वो जो अपने अवशिष्ट होते हैं, बाल वगैरह है, गंदगी वगैरह है, वो उसमें कर देते हैं, जिसकी वजह से भी खाद्य पदार्थ क्या होता है, बर्बाद हो बर्बाद हो जाता है। ऐसा भोजन उपयोग के लिए पूर्णतः अनुपयुक्त हो जाता है। तो ऐसा भोजन जब हम खाते हैं तो वो हमारे खाने लायक नहीं रहता है और पूर्ण तरह से वो खराब हो जाता है। अगला प्रश्न चौथा है, भोजन का सुरक्षित रख रखाव कैसे किया जा सकता है, कि भोजन को हम सुरक्षित कैसे रखें। तो इसके कुछ तरीके हैं कि भोजन के रखरखाव के समय हम निम्न बातों का ध्यान रखकर भोजन को सुरक्षित रख सकते हैं। पहला है, भोजन बनाने व खाने से पूर्व हाथों को अच्छी तरह अच्छी प्रकार धो ले। फल व सब्जी को पकाने से पूर्व या कच्चा खाने से पूर्व धो ले। खांसते या छींकते समय अपना मुंह व नाक ढक ले। तो ये कुछ ध्यान देने वाली बातें भी है, उससे हम सुरक्षित भी रख सकते हैं। चखने के लिए अलग चम्मच का प्रयोग करें। सभी विकारी खाद्य पदार्थों को किसी ठंडी जगह पर या फ्रिज में रखें। विकारी मतलब जो जल्दी खराब होने वाले खाद्य पदार्थ हैं उनको हम किसी ठंडी जगह पर रख सकते हैं। विकारी पदार्थों का जल्दी से जल्दी प्रयोग करें। रसोई या भंडारण की जगह को साफ रखें। साफ बर्तन ही प्रयोग करें। विश्वसनीय जगह से खाद्य पदार्थ खरीदें।
विशेषकर दूध और दूध द्वारा निर्मित खाद्य पदार्थ, मांस और मांस द्वारा निर्मित खाद्य पदार्थ, इनको हमें एक विश्वसनीय दुकान से, विश्वसनीय स्थान से खरीदना चाहिए। खरीदारी के समय गुणवत्ता की जांच कर ले। तो जब भी हम कोई वस्तु खरीदे तो हमें इसकी क्या करना है, गुणवत्ता की जांच कर लेना है। तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। इसके अलावा अब हम पाठ के प्रश्न को देखेंगे। ये आपके पाठ के अंतर्गत दिए गए प्रश्न हैं, ठीक है। हमने महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। इसके अलावा ये भी सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो पूरे पाठ को कवर कर रहा है। मैंने चार पांच प्रश्न पहले बनाए, वो जो इस पाठ, जो इस पाठों के अंदर आपके नहीं दे रखे उससे इतने मैंने प्रश्न बनाए हैं ताकि आपको पूरा लेसन कवर हो जाए। देखो पाठागत प्रश्न सात पॉइंट एक, निम्नलिखित निम्न खाद्य पदार्थों को विकारी यानी कि वी, अर्धविकारी और अविकारी में वर्गीकृत करें। तो ऐसे खाद्य पदार्थों को आपको जो खाद्य पदार्थ उसको बांटना है तीन, क्योंकि ना खाद्य पदार्थों को कितने नश्वर के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है कि नष्ट होने के आधार पर। एक तो है विकारी जो जल्दी खराब हो जाता है, जो एक दो दिन तक ही चलता है, ठीक है। अर्धविकारी जो एक या दो महीने तक चल जाता है, विकारी जो कुछ महीनों तक चल सकता है, ठीक है। तो इस आधार पर, नश्वरता के आधार पर यानी कि नष्ट होने के आधार पर खाद्य पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया है। तो इसमें हमें बांटना है। तो जैसे कि ये कुछ वस्तुओं के खाद्य पदार्थ को नाम लिखे हुए, भिंडी है, उड़द की दाल है, सूजी है, बेसन है, गुड़, गेहूं, दूध, केला, चावल, टमाटर, सेब, पापड़, मूंग दाल, चीनी, तेल, आटा, हरी मटर और पालक। अब इनको आप देख सकते हो कुछ सब्जी तो जैसे भिंडी है, है ना, दूध है, है ना, ये है ना, सेब है, ये तो केला है, ये दो एक या दो दिन तक चल सकते हैं। तो ये कौन से हो गए, विकारी हो गए। तो इस तरह से हम इसका आंसर को हम छांट के लिख सकते हैं। तो इनमें से हमें छांटना है तो उत्तर है विकारी, अर्धविकारी और अविकारी। विकारी जो एक दो दिन तक ही चलेंगे, अर्धविकारी जो एक या दो महीने तक चल सकता है, अविकारी जो कुछ महीनों तक भी चल सकता है। तो उसमें विकारी कौन से है जो जल्दी खराब होंगे, तो उसके अंतर्गत है भिंडी है, केला है, टमाटर है, सेब है, हरी मटर है, ठीक है, पालक है और दूध है। ये तो है जो एक या दो दिन तक चल सकते हैं ये खाद्य पदार्थ। इसके अलावा अर्धविकारी जो एक या दो महीने तक चल जाएंगे, जैसे कि सूजी, बेसन, गुड़, पापड़, आट, गेहूँ का आटा। ये तो हमने जो सारणी है अठारह जो अठारह सब जो खाद्य पदार्थों के नाम लिखे हुए उसके अंतर्गत ही हमने इनमें से छाटा है। फिर है अविकारी जो लंबे समय तक चल सकते हैं, उसके अंतर्गत है उड़द की दाल है, मूंग दाल है, गेहूं है, चावल है, चीनी है और तेल है। ये अविकारी के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है पाठागत प्रश्न है सात पॉइंट दो। तो निम्न को परिभाषित कीजिए। अब इसमें परिभाषा दी गई है कि विकारी क्या है, अर्धविकारी क्या है और अविकारी क्या है। तो विकारी का हम देखेंगे कि इसकी परिभाषा के अंतर्गत कि विकारी खाद्य पदार्थ एक या दो दिन से अधिक सुरक्षित नहीं रखा जा सकता, अर्थात इसकी सेल्फ लाइफ यानी कि उपभोज्य अवधि, ठीक है। तो ये सेल्फ लाइफ एक या दो दिन की होती है, यानी इसका जीवन काल एक या दो दिन का होता है, तब तक वो ताज़ा बना रहता है। अति शीघ्र खराब होने के कारण जितने उपयोग में जितने उपयोग में आ सके उतने ही खाद्य पदार्थ खरीदने चाहिए। तो जल्दी खराब ना हो इसके लिए जितना वो उपयोग में हम ला सके, जितनी हमें आवश्यकता हो उतना ही उस वस्तु को हम खरीदें। अर्धविकारी तो अर्धविकारी क्या होते हैं कि जो कुछ पदार्थ, जो पदार्थ कुछ हफ्तों तक या एक दो महीने तक सुरक्षित रखा जा सकता है वह अर्धविकारी कहलाता है। विका, अविकारी अविकारी पदार्थ कई महीनों तक सुरक्षित रखे जा सकते हैं, ये अविकारी पदार्थ कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, विकारी विकारीय, अर्धविकारीय तथा अविकारीय खाद्य पदार्थों के चयन के लिए सामान्य गुणवत्ता सूचक लिखिए। अब गुणवत्ता सूचक कैसे हम पहचानेंगे कि वो किस तरह का है? तो उत्तर है, विकार्य खाद्य पदार्थों के चयन के लिए सामान्य गुणवत्ता सूचक है इस प्रकार है। कैसे? पहला है, विकार्य खाद्य पदार्थ साफ, ताज़ा तथा सख्त होने चाहिए। जो भी जल्दी खराब होने वाले खाद्य पदार्थ आप जब बाजार से खरीद के लाते हो तो आप उसकी गुणवत्ता की पहचान कैसे करोगे कि वो कैसा होना चाहिए? साफ होना चाहिए, ताज़ा होना चाहिए और सख्त होना चाहिए। जैसे आप मान लो आप हैं आम लेके आते हो तो वो थोड़ा पिघला हुआ या गला हुआ नहीं होना चाहिए। केले लेके आते हो गले हुए नहीं होने चाहिए, वो थोड़ा टाइट होने चाहिए, सख्त होने चाहिए। दूसरा, पतले छिलके वाले भारी फल अधिक रसीले और अच्छी किस्म के होते हैं। अर्धविकारी खाद्य पदार्थों खरीदते समय किन गुणवत्ता का ध्यान रखें? पहला है, अर्धविकारी खाद्य पदार्थों का रंग एवं स्वाद सामान्य होना चाहिए, इस स्वाद में मीठा होना चाहिए, यानी ये स्वाद में क्या होना चाहिए? मीठा होना चाहिए। मानवीकरण चिन्ह वाले, सॉरी मानकीकरण क्या होता है? मानकीकरण चिन्ह वाले पैकेट काम में लेने चाहिए। जाने पहचाने ब्रांड के ही को ही लेना चाहिए। जो आपकी जाने पहचाने ब्रांड है जिसको आपने पहले से इस्तेमाल कर रखा है उन्हीं वस्तुओं को आप खरीदें। अगला है अविकार्य खाद्य पदार्थ। इसको खरीदते समय हमें किन गुणवत्ता का ध्यान रखना है कि अविकारी खाद्य पदार्थ साफ होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? ये साफ होने चाहिए जिसमें कंकड़, तिनके या सड़े दाने नहीं होने चाहिए। जैसे मान लो आप चावल खरीद के ला रहे हो, गेहूं खरीद के ला रहे हो या कोई दालें खरीद के ला रहे हो तो वो साफ होनी चाहिए, उसमें कंकड़ पत्थर नहीं होना चाहिए, उसमें सड़ी गली दालें नहीं होनी चाहिए। इनके दाने बड़े सख्त और सूखे होने चाहिए, इनका रंग सही होना चाहिए। अगला प्रश्न है पाठ पाठक पाठ पाठगत प्रश्न सात पॉइंट तीन। तो पहला है प्रश्न इसका, चावल में नमी की मात्रा होने के कारण काफ़ी समय तक रखा जा सकता है। तो इसमें आपको खाली स्थान रखना है कि चावल में नमी की मात्रा कम होने पर, चावल में नमी की मात्रा कम होने पर हम इसको लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। प्रश्न संख्या दो है इसका, बैक्टीरिया एक सूक्ष्म जीवाणु है। बैक्टीरिया क्या है? एक सूक्ष्म जीवाणु है। तीसरा है, फल और सब्जियां कम ताप पर ताज़ा बने रहते हैं। जब तापमान कम होता है घर में, ठीक है, ठंडा मौसम रहता है तो वो अच्छे से ताज़ा बनी रहेगी। तो तापमान जब कम होगा, कम ताप पर ताज़ा बनी रहते हैं। पाठगत प्रश्न सात पॉइंट चार, सही उत्तर का चयन करें। पहला है, रखने से पहले हरी पत्तेदार सब्जियों को गीला मलमल के कपड़े में लपेटना चाहिए। कहाँ लपेटे? गीले मलमल का जो कोई भी कपड़ा है उसमें उसको लपेट दो। दूसरा है, रखते समय अंडे के नुकीले सिरे को कहाँ रखें? नीचे की ओर रखना चाहिए। तीसरा है, चावल का भंडारण करने से पहले करने से करने में तो चावल का भंडारण करने में इन्हें प्रयुक्त किया जा सकता है क्या? इनमें से सभी कौन कौन से, जैसे हम मान लो चावल का भंडारण कर रहे हैं, चावल को हम अपने डब्बे में डाल के रख रहे हैं, ठीक है, तो उसके हम नीम के पत्ते डाल सकते हैं ताकि इसमें कीड़े मकोड़े ना हो। विशेष आयुर्वेदिक गोली आती है वो रख सकते हैं, नमक और हल्दी उसमें रख सकते हैं, ठीक है, जिससे वो ख़राब नहीं होगा। चौथा है, विकार्य भोज्य पदार्थ को रेफ्रिजरेटर में स्टोर किया जा सकता है सीमित समय तक। जैसे कि आप फ्रिज के अंदर रेफ्रिजरेटर है उसके अंदर आप विकार्य मान लो सब्जी रखोगे, पत्तेदार सब्जी रखोगे, है ना, तो कितने समय तक रख लोगे आप, एक या दो दिन के लिए, क्योंकि वो सीमित समय तक ही रखा जा सकता है। लंबे समय तक तो उसको ठंड के अंदर भी नहीं रखा जा सकता, वो लंबे समय तक वो नहीं चलेगा, वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि उसका जो सेल्फ लाइफ है वो कम होती है। अब है पाठांत प्रश्न, जो पाठ के अंत में प्रश्न दे रखे वो है निम्न निम्न में से प्रत्येक के तीन उदाहरण दें। विकार्य पदार्थ तो हमने इतने बार इतना सारा हमने पढ़ा है तो अब हमें अच्छे समझ में आ गया, तो आप अपने मन से भी लिख सकते हो कि जो जल्दी खराब होने वाले, जो एक दो दिन चलते हैं, ऐसे खाद्य पदार्थ जो आपके घर में आप यूज लेते हो, ठीक है, और हम उसको खरीद के भी कम लाते हैं। मान लो आपको पालक को खरीद के लाना है तो आप दो चार दिन का या दस पंद्रह दिन का पालक इकट्ठा नहीं लाओगे, आप इतना ही लेके आओगे जो एक बार में बन जाए, ठीक है, क्योंकि उसकी उपभोज्य अवधि एक या दो दिन की होती है तो उसकी सेल्फ लाइफ बहुत कम होती है। तो ये सब हम अपने मन से भी लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि पाठ बहुत सरल है। पहला प्रश्न है विकार्य पदार्थ है दूध, हरी सब्जी, फल और अंडे। दूसरा है अर्धविकारी पदार्थ है सूजी, मैदा, अचार और तेल। विकारी पदार्थ है दाल, अनाज, मसाले और मेवा, ये लंबे समय तक चलता है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको समझ में आ रहा होगा। तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। अगर अच्छा लगे तो अन्य विद्यार्थियों तक भी आप शेयर कर सकते हैं, ताकि उन ज़रूरतमंद विद्यार्थियों के जो घर बैठे इस पाठ की तैयारी हो सकते हो सके, सब्जेक्ट की तैयारी हो सके। प्रश्न संख्या दो है, दो बातें बताइए जिनका ध्यान हमें निम्न खाद्य पदार्थों का चयन करते समय अवश्य रखना चाहिए। तो चावल, अब हम चावल का जो प्रयोग करेंगे, चयन करेंगे, तो किन बातों का ध्यान रखें कि जब हम चावल खरीदने जाए तो हम क्या देखें, ठीक है। तो चावल के दाने बड़े और सख्त होने चाहिए। दूसरा है चावल साफ होने चाहिए, उसमें कंकड़, तिनके, गांठें या जाले नहीं होने चाहिए। जब हम सब्जियों को खरीदें तो क्या ध्यान रखें, साफ, ताज़ा तथा हरी सब्जियां होनी चाहिए, सब्जियों के छिलके पतले होने चाहिए। डबल रोटी खरीदे तब क्या ध्यान रखें कि डबल रोटी ताज़ा और मुलायम होनी चाहिए। डबल रोटी को उंगलियों से दबाकर देखेंगे, यदि वह आसानी से दब सकती है या आसानी से दबती है या दबकर अपनी जगह आ जाती है तो वह ताज़ा है। हम डबल रोटी को स्पंज करके देखते हैं, स्पंजी होती है, ठीक है, तो उसको दबा के देखते हैं, अगर वो आसानी से वापस अपने स्थान पर आ जाती है दबाने के बाद में तो वो कैसी है, ताज़ा है। मांस, मांस सख्त परंतु मुलायम होना चाहिए तथा उसकी ऊपरी परत चिकनी होनी चाहिए। अगला है दूसरा, सड़ने की गंध नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसी अगला सी है तो ये मांस में सड़ने की गंध भी नहीं होनी चाहिए। मैदा, अब मैदे में क्या ध्यान रखेंगे, इसमें गांठें और कीड़े नहीं होने चाहिए। इसका रंग एवं स्वाद सामान्य होना चाहिए, ये स्वाद में मीठा होना चाहिए। डिब्बा बंद भोजन, जब आप डिब्बा बंद भोजन खरीदते हो तो क्या ध्यान रखते हो, डिब्बा बंद भोजन सील में लगा हुआ होना चाहिए, यानी उसका जो भोजन है उसमें सील बंद होना चाहिए, ठीक है।
डिब्बे पर उत्पाद की तिथि तथा प्रयोग अवधि को देखना चाहिए, वह ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो इस तरह हम ध्यान रख सकते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, भोजन के खराब होने के मुख्य कारण क्या होते हैं? इस प्रक्रिया को तेज करने वाले कौन कौन से कारक होते हैं? भोजन के खराब होने के मुख्य कारण क्या है? वैसे तो अपन ने पढ़ा है कि सूक्ष्म जीवाणु की उपस्थिति है, एंजाइमों के कारण है और कीड़े मकोड़े और चूहे भी उसको खराब कर देते हैं। तो भोजन का क्षय यानी नाश, भोजन में उपस्थित एंजाइम का, का वातावरण में उपस्थित सूक्ष्म जीवाणु, एक तो एक तो एंजाइम है, एंजाइम के कारण, ठीक है, ठीक है। दूसरा है वातावरण में उपस्थित सूक्ष्म जीवाणुओं के कारण होता है। भोजन के नाश, खराब या क्षय होने के मुख्य कारक निम्न है। अब ये कौन कौन से कारक है? पहला है कीड़े मकोड़े चूहे एवं पक्षियों द्वारा नष्ट होना, दूसरा है सूक्ष्म जीवों द्वारा नष्ट होना, तीसरा है भोजन का अपने आप स्वतः नष्ट हो जाना, क्योंकि वो धीरे धीरे उसकी उपभोज्य अवधि खत्म हो जाती है तो वो नष्ट होने लग जाता है। चौथा है यांत्रिक अथवा भौतिक कारणों से नष्ट होना, यानी आपने ऐसे स्थान पर रख दिया जहाँ पर नमी ज़्यादा हो, पानी हो, गीलापन हो, ठीक है, या गंदी बद, गंदी बदबू आती हो, तो ऐसे स्थान पर भी भोजन क्या होता है, जल्दी खराब हो जाता है। पांचवा है भोजन का कीड़े मकोड़ों चूहों तथा पक्षियों द्वारा नष्ट होना। ज़्यादातर अनाजों, दालों, सूखे मेवों, जो सूखे मेवे हैं वो तिल बीजों, सब्जियों एवं फलों में कीड़े लग जाते हैं। इनके लगने से भोज्य नष्ट नष्ट हो जाता है। इसके अतिरिक्त चूहे भी भोजन को बर्बाद करते हैं। चूहे जितना भोजन खाते नहीं उनसे कहीं ज़्यादा बर्बाद करते हैं, क्योंकि वो उसके अंदर अवशिष्ट छोड़ देते हैं, गंदगी मिला देते हैं, ठीक है। चूहे जितना भोजन, तो ये तो हो गया, जितना भोजन खाते नहीं उससे कहीं ज़्यादा बर्बाद करते हैं। साथ ही भोजन में अपना बीर्स है, बीहर्स है, बाल है, लार है आदि डाल देते हैं, जो विषाक्त होता है। चूहा प्लेग वाहक भी हो भी है, तो चूहा क्या फैलाता है, प्लेग फैलाता है। गोदामों में यह प्रदूषण भी फैलाता है। अगर वो खत, खत्म हो गई, कहीं मर गए, ठीक है, तो उससे प्रदूषण होता है, साथ में उन्होंने जो गंदगी की है वो भी बदबू मारती है, तो इस वजह से वो खाद्य पदार्थ क्या हो जाता है, खराब होने लगता है। तो इस तरह से आपके पाठ के क्वेश्चन थे। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो आपका आपकी परीक्षा की अच्छे से तैयारी हो रही होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।